नमस्ते, मैं alka thakur हूं और आप सभी का Alka Medical Classes में स्वागत है। तो आज हम बात करेंगे कि जब किसी का fatty liver हो जाता है उसमें खाना महत्वपूर्ण होता है या फिर व्यायाम करना महत्वपूर्ण है, दोनों में से ज़्यादा इम्पॉर्टेंट कौन है? क्योंकि इम्पॉर्टेंट तो दोनों है, लेकिन ज़्यादा इम्पॉर्टेंट कौन है और हमें क्या करना चाहिए अगर हमारा लीवर फैटी हो जाता है। तो थोड़ा सा हम ये जान लें कि लीवर कहाँ पर होती है। देखिए, जैसे ही हम खाते हैं तो ये क्या, ये हमारा कंठ होता है और एक लंबी सी पाइप जाती है जिसको हम बोलते हैं आहार नली। उसके बाद यहाँ पे आपका पेट शुरू होता है। जब भी आप खाते हैं तो खाना खाने के बाद पेट में डायरेक्ट जाता है। पेट के पास होता है आपका लीवर, जिसमें से निकलता है बाइल जूस, जो आपके खाने को पचाने का काम करता है। और जब इसी लीवर के अंदर फैट जमा होने लगता है, पहले तो फैट इस लीवर के साइड साइड से बाहर बाहर जमा होता है, लेकिन जब आप ध्यान नहीं देते हैं तो कुछ टाइम के बाद इसके अंदर भी फैट जमा होने लगता है। और किसी भी अंग के अंदर जब फैट जमा होता है तो हम बोलते हैं कि वो अंग फैटी हो गया है, उसमें ज़्यादा फैट की मात्रा हो गई है। ठीक है, तो यहाँ पे क्या हो गया कि यहाँ पे लीवर के आसपास, लीवर के अंदर फैट जमा हो गया है। और हम ये भी देखते हैं कि जब भी किसी को fatty liver होता है तो उसको थोड़ा भी लक्षण देखने को नहीं मिलता है, व्यक्ति को मालूम ही नहीं चलता है कि मेरा लीवर फैटी है या फिर नहीं है, मैं नॉर्मल हूँ या फिर नहीं हूँ। लेकिन थोड़ा सा आपको इंडिकेशन मिलता है, आप थोड़ा सा थके हुए फील करते हैं या फिर आपको भूख कम लगती है, आपका खाना सही से नहीं पचता है, आपको कब्ज की समस्या रहती है, आपको जो नींद है वो बहुत लेट से आती है और जब आती है तो टाइम टाइम से बहुत जल्दी जल्दी टूट जाती है। जब आप सोते हैं तो खर्राटे बहुत अजीब से लेते हैं, तो आपके फैमिली मेम्बर या फिर कोई भी जो आपके आसपास सोते होंगे वो आपको बोलते होंगे कि ये खर्राटा बिल्कुल नॉर्मल नहीं है। आप खुद सो जाते हैं लेकिन दूसरे को सोने नहीं देते हैं। तो यहाँ पे क्या हुआ कि लीवर के अंदर फैट है, इसी को हमने बोला fatty liver. अब जब तक ये फैट कम है, फैट तो है लेकिन फैट थोड़ा सा कम है, तो हम इसको बोलते हैं non alcohol non alcoholic fatty liver disease. इसमें आपको क्या होगा, इसमें सिर्फ आपके लीवर के अंदर सिर्फ फैट है अभी, लेकिन अगर आपने ध्यान नहीं दिया और आपके बॉडी में ये जो परिवर्तन है, ये जो बीमारी है वो बढ़ती चली गई, तो ये क्या चीज़ में कन्वर्ट हो जाएगा, ये कन्वर्ट हो जाएगा नॉन अल्कोहलिक स्टीटोसिस हेपेटाइटिस। अब यहाँ पे देखिए, हेपेटाइटिस का मतलब क्या होता है, लीवर को हम मेडिकल टर्म में हिपैटिक बोलते हैं। क्या बोलते हैं? हिपैटिक। और जब आपके लीवर में सूजन हो जाता है तो लास्ट में आइटस लगा देते हैं, इसीलिए यहाँ पे हेपेटाइटिस शब्द का उपयोग किया गया है। तो कहीं भी अगर लिखा रहे हेपेटाइटिस, इसका मतलब होता है कि लीवर में सूजन हो गया है।
अब बहुत सारे लोग ये कंफ्यूज होते हैं कि एचआईवी क्या है और हेपेटाइटिस क्या है। लोग अक्सर दोनों को सेम समझ लेते हैं, लेकिन नहीं, हेपेटाइटिस का मतलब होता है आपके लीवर में सूजन होना और एचआईवी का मतलब है आपके बॉडी में इन्फेक्शन हो जाना, जिससे आपकी बॉडी की पूरी इम्यून सिस्टम ही पूरा वीक हो जाती है और आपको तरह तरह की बीमारी फिर लगने लगती है। तो वो कंडीशन ही कुछ और हो जाता है जिसमें व्यक्ति को कुछ पता नहीं है कि बॉडी उसकी कैसे खुद की रक्षा करेगा और बॉडी पे अटैक, वायरस हो गया, बैक्टीरिया हो गया, बहुत सारे बीमारियां हो गई, वो सब अटैक करते रहते हैं। हेपेटाइटिस में क्या होता है कि सिर्फ लीवर में सूजन है, लेकिन इम्यून सिस्टम अभी भी आपका अच्छा है और आप जब अब ट्रीटमेंट लेंगे तो आपका ये जो लीवर है वो फिर ठीक हो सकता है, क्योंकि बॉडी में लीवर ही एक ऐसा चीज़ है जो अपने आप को ठीक कर देता है और अगर समय रहते आपने इसको दिखवाया तो ये बिल्कुल ठीक हो सकती है, बिल्कुल ठीक हो सकती है। लेकिन जैसे ही आपने ध्यान देना कम किया और जब आप जब कोई बर्गर खाता है, जब कोई पिज़्ज़ा खाता है, जब कोई सब्जियों को अपने diet में शामिल नहीं करता या फिर जब कोई बहुत ज़्यादा कोल्ड ड्रिंक पीता है, चीनी भर भर के यूज़ करते हैं, तो वो सब चीज़ की वजह से बॉडी में, लीवर में समस्या बहुत ज़्यादा होती है। कोलेस्ट्रॉल का लेवल भी हाई हो जाता है। जब आपकी बॉडी में फैट की अमाउंट ज़्यादा होने लगती है तो इसका मतलब है कि आपके हार्ट में भी अब दिक्कत होने वाली है, क्योंकि आपके लीवर में फैट जमा हो गया। इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं बॉडी में फैट जमा होने की जो प्रोसेस है वो फिर शुरू हो गई है। तो हम करें क्या, यहाँ पे हमें क्या-क्या खाना चाहिए जब भी ऐसा प्रॉब्लम हो। अब यहाँ पे ध्यान देने वाला ये बात है कि जब भी आपको हेपेटाइटिस होता है, मतलब लीवर में सूजन होता है, उसके बाद अगर आपने ध्यान नहीं दिया तो फिर आपको लीवर सिरोसिस हो जाती है और लीवर सिरोसिस फिर ठीक नहीं होती। ये बहुत ही गंभीर स्थिति होती है जिसमें लीवर पूरी तरह से डैमेज हो जाती है। पहले इसमें क्या होती है, पहले इसमें हल्का सा फैट जमा होता है, फिर इसमें सूजन होती है और फिर लीवर पूरी तरह से बर्बाद हो जाती है, उसके सेल्स खराब होने लगते हैं। तो खाना क्या खाना है हमें, हमें फाइबर वाली चीज़ें खानी है, हमें एंटीऑक्सीडेंट जिसमें हो हमें वो सारे फ्रूट्स और वो सारे वेजिटेबल्स खाने हैं, जैसे कि साग सब्जी हो गया, बीन्स हो गया, ब्रोकली हो गई जो हरा वाला गोभी होता है, आप गोभी भी खा सकते हैं जो नॉर्मली वाइट कलर का आता है, पत्ता गोभी भी खा सकते हैं। इसके अलावा आप फल खा सकते हैं, बहुत सारे आप सेब खा सकते हैं, अंगूर को भी आप शामिल कर सकते हैं, साथ में आप अनार खा सकते हैं। लेकिन आपको ध्यान देना है कि अपने खाने में से चीनी को आपको हटाना है। सबसे पहला चीनी को, दूसरा रिफाइंड ऑयल, जैसे कि आप जब पूरी तलते हैं तो आप रिफाइंड ऑयल में तलते हैं, वो सब जो तेल है वो सब तेल को हटा देना है। आप सरसों तेल का उपयोग कर सकते हैं, ऐसा नहीं कि मार्केट वाला सरसों तेल का आपको उपयोग करना है जो कि शुद्ध सरसों तेल हो, तो वो आपके बॉडी में उतना ज़्यादा फैट को नहीं जमाएगा।
आपको तेल कम खाना है, सब्जी में मसाला कम खाना है, साथ में ही आपको ध्यान रखना है कि आप केक, पेस्ट्री वगैरह ये सभी चीज़ें ना खाएं। आलू आपको नहीं खाना है क्योंकि उसमें ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट होता है। ये सब चीज़ आपको ध्यान रखना है। आपको सोडा नहीं पीना है, कोल्ड ड्रिंक्स नहीं पीना है। जब भी आपको fatty liver की समस्या है और आपको प्यास लगती है, फिर कुछ पीने का मन करता है, तो आपको पानी पीना है, ये आपके लिए ज़्यादा अच्छा होगा। आपको क्या करना है, फैट नहीं खानी है, जिस चीज़ में फैट होता है तेल नहीं खाना है, शुगर चीनी को बिल्कुल हटा देना है, मैदे वाली चीज़ को नहीं खानी है। साथ में आपको क्या नहीं करना है, साथ में आप जब भी exercise करते हैं तो आप दौड़ सकते हैं, आप चल सकते हैं, आप आ, कोई भी exercise जिसमें आप स्ट्रेच करते हैं अपने बॉडी को, आप वो चीज़ें कर सकते हैं, रस्सी आप कूद सकते हैं, ये दोनों इंपॉर्टेंट है। लेकिन आपको ये ध्यान देना है कि जब भी आप खाते हैं तो जितना आपने खाया है उतना आपको व्यायाम भी करना है, मतलब पोर्शन अमाउंट आपके खाने का बिल्कुल सही होना चाहिए। तो इस तरह से आप अपने fatty liver से निजात पा सकते हैं। लेकिन ऐसा नहीं है कि अगर आपको fatty liver की समस्या है तो आप सिर्फ खाने पीने में मॉडिफिकेशंस करें, मतलब सिर्फ इसमें बदलाव करें, ऐसा नहीं होना चाहिए। आपको ट्रीटमेंट भी लेनी होगी। साथ में आपको बहुत सारा बहुत सारा वीट ग्रेन्स जो होता है, जो गेहूं से बना चीज़ होता है जिसमें फाइबर ज़्यादा होता है, वो सब चीज़ आप खा सकते हैं, दलिया आप खा सकते हैं, ये सभी चीज़ें आप कर सकते हैं। इससे आपको बहुत ज़्यादा राहत मिलेगी और जो आपका बॉडी का फैट है फिर वो भी कम होने लगेगा। वज़न कम करने के टाइम में जो भी exercise होते हैं वो fatty liver में आपको काम देंगे, तो वो सब exercise आप कर सकते हैं। तो इस तरह से आप अपने fatty liver के लिए दोनों चीज़, क्या खाना है और क्या नहीं खाना है, खाने की मात्रा को कम कम खाना है, है ना। खाने की मात्रा इतना नहीं होना चाहिए कि एक टाइम में आप बहुत ज़्यादा खा लेते हैं और एक टाइम में आप बहुत कम खाते हैं। थोड़ा थोड़ा करके दिन में बांट बांट करके आपको खाना है ताकि आपके बॉडी पे वो ज़्यादा असर ना पड़े। जितना खाना है उतना आपको exercise करनी है। तो इस तरह से आप यहाँ पे दोनों चीज़, खाना भी इम्पोर्टेंट है लेकिन क्या नहीं खाना है ये भी मैंने आपको बताया है कि क्या नहीं खाना है और आपको क्या करना है। exercise करनी है लेकिन जितना खाना है उसके हिसाब से ही exercise करनी है। जितना कैलोरी आप खाएंगे उतना कैलोरी आपको बर्न करना है, ख़त्म करना है बॉडी का, तो आप हेल्दी रह पाएंगे और लीवर जो है वो ठीक हो जाता है। लेकिन जब लीवर सिरोसिस की कंडीशन आती है तो फिर ठीक होने में मुश्किल बहुत आती है। इसीलिए आप ध्यान दें कि जब भी आपको हल्का सा कुछ फील होता है या फिर आपको पता है कि आपका fatty liver है तो आप अपने खाने पीने पे बहुत ज़्यादा ध्यान दें। तो मैं समझती हूँ कि आज का लेक्चर आपको समझ में आ गया होगा और कोई भी डाउट होता है आप पूछ सकते हैं। Thank you so much for watching my video.